जो खातूर ने मैसेज भेजा था उन्होंने ये कहा उनकी दलील ये थी क्योंके अल्ला ताला को मर्दों की नियत का पता था इसलिए और तों को पर्दे का कहा गया ताके वो प्रोटेक्शन फील करें और ये अक्सर खावातीन मुसल्मान औरतें इसलाम को इसलिए भी लाइक करती हैं बिचारी के वो कहती है हमें पर्दा हमारी फायदे के लिए इसको डीबंग करते हैं कुछ पॉइंट्स के साथ पहली बात ये कि ये जो सूरे नूर की आएक नंबर 31 इस बात को एड्रस करती ह मेले में तर्जमा करता हूं कि अल्ला ताला ने पढ़ देगा क्या बोला है तर्जमा और मुसल्मान औरतों को हुकम दो कि वह अपनी निगाहें कुछ नीची रखें और अपनी पारसाई की हिफाज़त करें और अपना बनाओ ना दिखाएं मगर जितना खुती जाहिर है औ और वो दुबट्टे अपने गरेबानों पर डाले रहें अब मुझे एक बास समझ आती जिसने चांद सूरज कड़ों गैलेक्सी बनाई उसको दुबट्टे की क्या फिकरत मेरी आइनो नो तो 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 आगे देखते हैं बड़ जितना खुदी जाहर और दुबट्टे अपने गरोबाने पर डाले रहें और बनाऊ सिगार ना करें मगर अपने शोहरों पर या अपने बाप या शोहरों के बाप या अपने बेटे या शोहरों के बेटे या अपने भाई या बतीजे या अपने दीन की औरते या अपने कनीजें जो अपने हाथ के मिल्क हों या नौकर बस शर्क किये कि शहवत वाले मर्द ना हो। अच्छा यहां पे नौकर के सामने अल्ला कह रहे हैं कि परदा करने की जरूरत नहीं है। तो औरतों का पहली बात हुए कि अपने और मर्दों के सामने परदा ना किया करो। अब यहां ला फरमाते हैं कि शहवत ना हूँ तस्वीर तो मुझे बताएगा यहां पर दे वाली ओरत है अभी आर यह सामने है उसके जिसम को चारो देख रहे हैं हाला कि विचारी ने पूरा पर्दा किया है उपर वाली तस्वीर में चारो लड़कियां चड्डियों में बैठी ही है बंदा अपना फून देख रहा है तो यह किस इसका मदलब पर्दा प्रोटेक्शन की गैरेंटी नहीं है यह तो इनसान की फ्रस्ट्रेशन होती है जो पर्दे वाली ओरतों का भी रेप कर देता है तो पर्दा इस नॉट साइन ऑ प्रोटेक्शन आगे इसको तींचार पॉइंट जो है मैंने नोट किये ते में जल्दी एक मिनट लगे जी देखें दो बाते मैंने आयत बता दी वोलाम के सामने तो अल्ला कह रहा है पर्दा मत करो तो बहुत किया पर्दा पहले बात कि ऑरत की प्रोटेक्शन का तालूग कानून से होगा जहां कानून सखी होगा वहां और टो कोई हाथ नहीं लगा सकत अब्रों को या खुझा परदा अगर यहां की गोरी को पैदा होगी हालेंड में आप उसको परदा करो पागल समझेगी इसका मतलब आपकी बर्द का तालूक है परदे से अच्छा और आगे एक और बात ब्रेंड हो जाता है यहां गोरो के सामने नंगी ओरते आती वो नहीं क्योंकि उनको अब आदत नहीं होती नंगी और तो कुछों की तरह देखने की वादी हो जाते हैं तो परदा यहां पर फेल हो जाता है फिर मन्टू का बड़ा खुसर जुम्ला है मन्टू कहता है कि सिगरेट पीने से मर्दों के गुर्दे खराब होते हैं और और उर्टों का चेहरा दिखाना ना औरत का परताना करना एक कम्मिनिकेशन है अगर आप परदे में होंगी तो मैंसे कैसे पता कि मेरी इंप्लॉई मुझसे नराज है या नराज नहीं है तो यह मेरे कुछ पॉइंट से अब सर आप कुछ कह सकते हैं कि अच्टे मेरे पॉइंट हयं यहां पड़त का Hmm यह सारी मुझे इंप्रमॉट पर था मुझे पता के मियन्हीं यह कि सच्छी किया है ना मेरी थोड़ी सी मैं हिंदु़िजम को थोड़ा सा मारजन इसलिह दे जाता हूँ एक तो मैंने हिंदुजब को इतना प्सक्री श्क्रीजन अृष स्वेसाथ बढ़ दो सबने है ल को अन कि अविड रेसेगे बहुत न वहां भी यह denying बारख यह रिलिजन देख लिए क्या जए चाहितां। जिनमें आप अब्रामिक रिलेजिन्स देख लियें और देख लियें इन सब चीजों ने जो सबसे बड़ा नुकसान किया है नसर जी वो ये नुकसान किया है कि औरत को वमिन को, फीमिल को उस खड़े में जा के गिराया है सालों से, हजारों सालों से, कि उस खड़े से निकलने के लिए भी उस बिचारी औरत को फीमिल को तो सर मैंने जो बात कर रहा था कि थोड़ा बहुत जो मुझे मैं मारजन देता हु ई TWO भी घृढ़ा सटैडी कि लगता है कि उन्हें इकुली जिसको कंई ने उन्हें एकवाली के ऊपर और और ट्रीट है लेकिन लिछzas कि नौर्स जो है वो जिदादर टिक नहीं पाए उनकी आज देखें कि आज हमारे पास जो चीजे हम सो हजार बारसो साल बाद जो चीजें इम कर रहे हैं, इमजन कर रहे हैं, नौर्स लोग ने वो परवाइड कियी ती अपनी अरस्म आओं, वहर वो काम कर दिए जो मर्द कर ते उसमें हकुमत हो उसमें खेती बाड़ी हो उसमें अटैक करना हो उसमें डिफंट करना हो उसमें गवर्ननस हो उसमें हाउसोल्ड हो हर चीज जो है वो मेरी जो स्टडी है मेरी I can be wrong about it बट नॉर्स के इलावा जो है मुझे कोई भी ऐसा रिलिजन नहीं नजरा आता जिसने कहीं पे भी वोमन को फीमिल को डिप्राइव ना किया हो अब वो तो बात है मगर नॉर्स वाला भी वजारी बात है कि उद्धर आ उर्टां विड़ती भी थी उनका उनकी ऐसी सुसाइटी थी कि वहां पे अगर वो औरत को नीचे कर देते तो वो सर्वाइव भी नहीं का सक थी ठीक है तो यह एक चीज जो है यह बड़ी इंपार्टन्ट है जिस होजा से उदर हमें नदर आता है यह मगर मैं समझता हूं कि जिस सुसाइटी में जिन सुसाइटी में मार लूट मार इशू होता ना तरीका धुनिया का वहां पे औरत की उकार कम होती है ठीक है हमारी अपनी अग्रेडियन सुसाइटी जो हैं इंडिया पाकिस्तान की वहां पे भी औरत की वह वैल्यू नहीं है मगर निस्बतन फिर भी अर्बों से बेटर है ठीक है तो जो इशू है वो यह हिया कि जी यहां पे बड़े मुश्किल हाला आते हैं और नॉर्स वालों के चक्र म हैं वहां पे इसलिए औरत बेतर है अगर इसलाम को देखा जाए तो मैं यह समझता नहीं हूँ कि इसलाम भी हजाज की पैदावार है इसलाम की सिटुएशन की कुछ थोड़ी सी डिफरेंट है इसलाम वहां पैदा नहीं हुआ और इसलाम से पहले औरतें बड़ी करने के काम को जारी रखने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बेहत जरूरत है और यह सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के जरीए और पेपाल के जरीए कर सकते हैं पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे